Cotton association of India CAI ने अपनी नई मासिक रिपोर्ट में 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन अक्टूबर सितंबर के दौरान 311 लाख गांठ रुई की घरेलू खपत होने की संभावना व्यक्त की है, जो पिछले अनुमान के बराबर ही है। एसोसिएशन ने चालू सीजन में कपास की कुल प्रेसिंग मात्रा को भी दो सौ चौरानवे दशमलव एक शून्य लाख गांठ के पिछले स्तर पर बरकरार रखा है। ज्ञात हो कि कपास की प्रत्येक गांठ 170 किलो की होती है। संस्था का यह नया आंकड़ा 11 प्रमुख कपास उत्पादक प्रांतों के अपने सदस्यों, राज्य स्तरीय एसोसिएशन तथा अन्य व्यापारिक स्रोतों से प्राप्त इनपुट पर आधारित है। कपास के प्रमुख उत्पादक राज्यों में गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु एवं उड़ीसा शामिल हैं। सीएआई के अनुसार 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर 2023 के तीन महीनों के दौरान कपास की कुल उपलब्धता एक सौ अड़तालीस दशमलव नौ शून्य लाख गांठ दर्ज की गई, जिसमें 116 लाख गांठ का उत्पादन, 4 लाख गांठ का आयात तथा अट्ठाईस दशमलव नौ शून्य लाख गांठ का पिछला बकाया स्टॉक शामिल था। एसोसिएशन के अनुसार समीक्षाधीन तिमाही के दौरान इक्यासी लाख गांठ कपास का घरेलू उपयोग तथा 5 लाख गांठ रुई का निर्यात हुआ। उसके बाद दिसंबर के अंत में बासठ दशमलव नौ शून्य लाख गांठ का अधिशेष स्टॉक बचा हुआ था। इसमें से 36 लाख गांठ का स्टॉक टेक्सटाइल मिलों के पास मौजूद था, जो उसकी करीब 42 दिनों की खपत के लायक था। इसके अलावा शेष छब्बीस दशमलव नौ शून्य लाख गांठ कपास का स्टॉक भारतीय कपास निगम, सीसीआई, महाराष्ट्र फेडरेशन तथा बहुराष्ट्रीय कंपनियों, व्यापारियों एवं जिनर्स के पास था। एसोसिएशन ने 2023 से 24 के संपूर्ण मार्केटिंग सीजन में कपास की कुल उपलब्धता का अनुमान 345 लाख गांठ के पिछले स्तर पर बरकरार रखा है, जिसमें अट्ठाईस दशमलव नौ शून्य लाख गांठ का पिछला बकाया स्टॉक, दो सौ चौरानवे दशमलव एक शून्य लाख गांठ का अनुमानित उत्पादन एवं 22 लाख गांठ का संभावित आयात सम्मिलित है। पिछले सीजन के मुकाबले चालू मार्केटिंग सीजन में रुई का आयात नौ दशमलव पाँच शून्य लाख गांठ अधिक होने का अनुमान लगाया गया है। दूसरी ओर देश से रुई का निर्यात 2022 से 23 सीजन के 15.50 लाख गांठ से घटकर 2023 से 24 के सीजन में 14 लाख गांठ पर अटक जाने की संभावना है। देश के सभी उत्पादक राज्यों में कपास की नई फसल की अच्छी आवक हो रही है। Bureau report, Market Times TV.